सिक्स क्लास आज का हमारा टॉपिक है क्रिया। यानी आज हम पढ़ेंगे क्रिया क्या होती है, यानी क्रिया के बारे में विस्तार से पढ़ेंगे। तो बच्चों, नाम से ही पता चल रहा है क्रिया, यानी कि कुछ करना, यानी कि कोई काम करना। तो यहाँ पर आपको चित्र से पता चल रहा होगा कि सब कोई अपना अपना काम कर रहा है। तो सबसे पहले हम देखते हैं, ये जो चित्र बना हुआ है उसके अंदर हम देखते हैं कि कौन क्या कर रहा है। यानी कि सबके अपने अपने काम होते हैं, कोई कुछ करता है, कोई कुछ करता है। तो सबसे पहले हम चित्र में देखते हैं, पूर्व दिशा में सूरज निकल आया। आपको चित्र से दिखाई दे रहा है कि पूर्व दिशा में चित्र निकल, वो सॉरी, सूरज निकल रहा है। तो हमारा वाक्य है, पूर्व दिशा में सूरज निकल आया। पहला वाक्य है हमारा। अगला है, किसान खेत में हल चला रहा है। तो पूर्व दिशा में सूरज निकल आया तो निकलना क्या है? सूरज का निकलना क्या है? ये इसका काम है। और किसान खेत में हल चला रहा है तो किसान का काम क्या है? हल चलाना। अगला हमारा है, पौधों पर फूल खिल गए। यानी पौधों पर जो फूल निकले हैं, खिले हैं, तो वो भी क्या है? एक काम है, क्रिया है। फूलों पर तितलियाँ बैठी हैं तो तितलियाँ बैठी हैं तो बैठना क्या है? ये भी एक क्रिया है। अगला हमारा है, पास में एक मोर नाच रहा है। नाचना क्या है? ये जो मोर है ये नाच रहा है, तो ये क्या है? ये भी इसकी क्रिया है। अगला है हमारा वाक्य उदाहरण है, कुछ पक्षी आसमान में उड़ रहे हैं। यानी यहाँ पर जो पक्षी उड़ रहे हैं वो क्या कर रहे हैं? उड़ने का काम कर रहे हैं। तो इसका मतलब ये है कि सभी के अपने अपने काम होते हैं, यानी अपनी अपनी क्रियाएं सब करते हैं। तो यहाँ पर मैंने कुछ उदाहरण देकर समझाए हैं। तो ये जो रंगीन चित्र, रंगीन शब्दों में लिखे हुए हैं, तो इन शब्दों से हमें क्या पता चल रहा है? यानी किसी काम के करने या होने का पता चल रहा है कि कौन क्या कर रहा है, क्या नहीं कर रहा है। तो ये जो काम करने की जो क्रियाएं हैं, जो हम काम करते हैं, वो क्या कहलाती? क्रियाएं। जो ये रंगीन रेड कलर में लिखी हुई है, लाल कलर में शब्द लिखे हुए हैं, वो क्या है? वो क्रिया है। तो बच्चों, क्रिया के बगैर वाक्य कंप्लीट नहीं होता। क्या है? क्रिया के बिना हमारा वाक्य पूरा नहीं होता।
तो अभी हम, हमने देखा, यानी चित्र के माध्यम से देखा कि कौन क्या क्या काम कर रहा है। तो काम करने को ही क्या बोलते हैं? क्रिया बोलते हैं। अगला है हमारा सबसे, अब हम देखेंगे कि क्रिया की डेफिनेशन क्या होती है, यानी क्रिया की परिभाषा क्या होती है। सबसे पहले हमने उदाहरण के तौर पर समझा कुछ सब वाक्य लेकर। अब हम क्रिया की डेफिनेशन देखते हैं। जिन शब्दों से किसी काम का करना या होना पता चलता है उसे क्रिया कहते हैं। यानी जिन शब्दों से किसी काम का करना या होना पता चला, चलता है उसे क्रिया कहते हैं। याद रखिए, क्रिया के बिना वाक्य नहीं बन सकता। यानी वाक्य तभी हमारा कंप्लीट होगा जब उसके साथ कोई ना कोई क्रिया होती है। अब हम देखते हैं आगे धातु। क्या देखते हैं? धातु। धातु क्या होता है? क्रिया के मूल रूप को धातु कहते हैं। यानी क्रिया का जो मूल रूप होता है उसे क्या कहते हैं? धातु कहते हैं। सभी क्रियापद धातु से ही बनाए जाते हैं। यानी जो भी क्रियापद बनाते हैं हम किससे बनते हैं? धातु से बनते हैं। तो धातु क्या होता है? क्रिया का मूल रूप क्या कहलाता है? धातु कहलाता है। जैसे आ, जा, लिख, पढ़, खा, रो, बैठ, चल आदि धातुएँ हैं। यानी आ से क्या बनेगा? आना, जा से जाना, लिख से लिखना, पढ़ से पढ़ना, खा से खाना, रो से रोना, बैठ से बैठना, चल से चलना। यानी ये शब्द क्या है? धातु क्या होते हैं? क्रिया का जो मूल रूप होता है वो क्या कहलाता है? धातु कहलाता है। तो ये क्या है? धातु है। प्रत्येक क्रिया में धातु अवश्य होती है, धातु के बिना क्रिया नहीं बन सकती। हमने देखा कि क्रिया के बिना क्या नहीं बनता? वाक्य नहीं बनता, और धातु के बिना क्रिया नहीं बनती। अब हम देखते हैं कि क्रिया में परिवर्तन किस प्रकार हो सकता है, यानी क्रिया में किन किन कारणों से परिवर्तन होता है। क्रिया विकारी शब्द है। क्रिया क्या है? एक विकारी शब्द है। क्रिया क्या है? विकारी शब्द है। इसमें लिंग, वचन और कारक। क्रिया विकारी शब्द है, इसमें लिंग, वचन और कारक के कारण परिवर्तन आ जाता है। जैसे यहाँ पर हम उदाहरण से देखते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे लिंग लिंग परिवर्तन, यानी लिंग बदलने पर परिवर्तन, यानी लिंग अगर चेंज होगा, पुल्लिंग और स्त्रीलिंग, तो वहाँ पर क्रिया किस प्रकार परिवर्तन होगी वो हम यहाँ पर देखते हैं। अशोक खाना खा रहा है। पहला हमारा क्या है? अशोक खाना खा रहा है। यहाँ पर पुल्लिंग है अशोक, तो क्या हुआ? खाना खा रहा है।
आगे दिया है, सीमा खाना खा रही है। यहाँ पर क्रिया में परिवर्तन हुआ ना, यहाँ पर रहा है, यहाँ पर रही है। यानी पुल्लिंग और स्त्रीलिंग के अकॉर्डिंग यहाँ पर क्या हो गया? लिंग में परिवर्तन, यानी क्रिया में भी परिवर्तन हो गया। लिंग के साथ साथ क्या होगा? क्रिया में भी परिवर्तन हुआ। अब हम आगे देखते हैं। अगला हमारा परिवर्तन है वचन बदलने पर परिवर्तन। वचन यानी एक वचन, बहुवचन, यानी वचन वचन बदलेंगे तो क्रिया में परिवर्तन किस प्रकार होगा वो हम देखते हैं। पहला हमारा उदाहरण है, मैं घर जाता हूँ। मैं क्या है? एक वचन है। मैं घर जाता हूँ। हम घर जाते हैं। अगला क्या है? हम घर जाते हैं। हम में क्या हो गया? एक वचन नहीं है, बहुवचन हो गया। तो हम घर जाते हैं। यहाँ पर क्रिया क्या है? जाता। यहाँ पर क्या है? जाते। तो यहाँ पर क्रिया में परिवर्तन आ गया वचन के कारण से। अगला हमारा है कारक के बदलने, कारक बदलने पर परिवर्तन। यानी अगर हमारा कारक चेंज हो जाएगा, बदल जाएगा तो क्रिया में परिवर्तन किस प्रकार होगा? आशु पाठ याद कर रहा है। आशु पाठ याद कर रहा है। अगला लिख दिया इसने, उदाहरण है हमारा, आशु ने पाठ याद किया। आशु पाठ याद कर रहा है। आशु ने पाठ याद किया। तो यहाँ पर ये क्या हो गया? कारक में पर, कारक बदलने पर क्या हुआ? परिवर्तन हुआ। कारक क्या होते हैं? कर्ता। कर्ता ने कर्म को करण से संप्रदान के लिए, ये सारे क्या होते हैं? कारक चिन्ह होते हैं। अगर ये कारक चिन्ह हम कारक का प्रयोग करेंगे तो क्या होगा? हमारा उनके साथ क्या होगा? क्रिया में भी परिवर्तन हो जाएगा। आगे हम देखते हैं क्रिया के भेद, यानी क्रिया के कितने भेद होते हैं? बच्चों, कर्म के आधार पर क्रिया के दो भेद होते हैं। नंबर एक सकर्मक क्रिया, नंबर दो अकर्मक क्रिया। यानी कर्म के आधार पर क्रिया के दो भेद होते हैं, सकर्मक क्रिया और अकर्मक क्रिया। अब बच्चों, सकर्मक क्रिया क्या होती है और अकर्मक क्रिया क्या होती है, इसके बारे में हम कल पढ़ेंगे। तो बच्चों, आज हम इतना ही पढ़ेंगे, यानी क्रिया की परिभाषा पढ़ी हमने। सबसे पहले हमने क्रिया के उदाहरण देखे, यानी क्रिया जो भी एक्टिविटी हम करते हैं वो क्या कहलाती है? क्रिया कहलाती है। तो हमने इसकी परिभाषा पढ़ी और क्रिया के भेद पढ़े, क्रिया में परिवर्तन किस प्रकार होता है, लिंग, वचन और कारक के कारण उसमें परिवर्तन होता है, ये सब हमने आज पढ़ा। तो बच्चों, ये जो भी मैंने आपको पढ़ाया है उसे आपको रीड करना है।
और ये जो क्रिया की परिभाषा और क्रिया के भेद, ये आपको याद भी करना है और बाकी जो भी है उसे आपको रीड करना है। अपनी नोटबुक में कुछ नहीं करना, आपको सिर्फ क्या करना है, रीड करना है। आगे हम कल पढ़ेंगे। धन्यवाद।